नमस्कार, आप देख रहे हैं News11 Bharat Digital. मैं हूं अभिषेक सिन्हा आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर, NEET की परीक्षा में जिस तरीके से विसंगतियां लाई गई, जिस तरीके से प्रश्न पत्र लीक हुआ, परिणाम को लेकर जिस तरीके से देश भर में पहले छात्रों ने फिर अभिभावकों ने आंदोलन किया, आज उसको लेकर कांग्रेस ने देश भर में हल्ला बोल किया है। कांग्रेस ने जो हल्ला बोल किया उसमें रांची से राजभवन मार्च किया कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने, वहां दिल्ली में भी कांग्रेस में राहुल गांधी ने मार्च किया है और हल्ला बोल की स्थिति कमोबेश पूरे देश में है। लेकिन दूसरी तरफ भाजपा ने इसको घड़ियाली आंसू बता दिया। भाजपा का कहना है कि ये घड़ियाली आंसू बहाए जा रहे हैं। NEET की परीक्षा को लेकर दो तीन चीजें हैं जो बहुत स्पष्ट हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि NEET का Jharkhand कनेक्शन क्या है। NEET का सीधा सीधा Jharkhand कनेक्शन है कि जो मास्टरमाइंड गिरफ्तार हुआ है वो जेई के पद पर वहां पर कार्यरत था। उसका नाम सिकंदर यादव उर्फ सिकंदर यादवेंदु है। सिकंदर यादव का रांची से यह कनेक्शन है कि सिकंदर यादव 30 वर्षों से ज्यादा समय से रांची में रह रहा था और 2010 में इसकी नौकरी अचानक बिहार सरकार में लग जाती है। रांची में रहते हुए इसका जो घर था वो बरियातू हाउसिंग कॉलोनी में एक प्रोफेसर के घर पर यह किराए में रहता था। बाद में इसने एम टाइप क्वार्टर खरीदा और उस क्वार्टर में शिफ्ट कर गया। एक खास राजनीतिक दल से सिकंदर यादव की इतनी गहरी सांठगांठ थी कि रसूख का यह आलम था कि उस वक्त ठेकेदारी के सारे काम सिकंदर यादव को मिलते थे और यहीं से शुरू होता है बिचौलिए का काम। सिकंदर यादव बिचौलिया बन जाता और काफी पैसा बनाता है। उसके साथ ही साथ रांची से NEET के पेपर लीक मामले में एक और गिरफ्तारी हुई है। जमीन कारोबारी अवधेश यादव की गिरफ्तारी हुई है कांके से। कांके ब्लॉक चौक पर जिसको गोली मारी गई थी, तेरह गोलियां मारी गई थी और वो भगवान के कृपा से बच निकला, भगवान की दया से बच निकला, जैसा वो बोलता है बच गया वो। वो फर्जी पेपर, NEET के प्रश्न पत्र लीक करने के मामले में उसको पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उसके साथ उसके बेटे को भी गिरफ्तार किया है। लेकिन यह सवाल खड़ा हो जाता है कि NEET की परीक्षा में Jharkhand का ये जो कनेक्शन है, ये इस सिंडिकेट में आखिर और कितने लोग हैं अवधेश के साथ, और वो कौन लोग सक्रिय हैं जो कि मेडिकल की प्रवेश परीक्षा में या मेडिकल की परीक्षा में मेडिकल में दाखिला दिलाने का काम करते थे। जो जानकारियां हम तक छनकर आ रही हैं, कई सफेद पोश और अधिकारी ऐसे हैं, व्यवसायी ऐसे हैं जिन लोगों ने अपने बच्चों का दाखिला पैसों के दम पर कराया है। अवधेश यादव ने लाइजनिंग की है, 25 लाख से 50 लाख रुपए तक की वसूली की गई है और मेडिकल में दाखिला दिलवाया गया है। अवधेश यादव जब अपने बेटे का दाखिला कराने के चक्कर में था, ठीक उसी वक्त आनन फानन पुलिस को प्रश्न पत्र लीक होने का मामला पता चलता है और अवधेश यादव की गिरफ्तारी होती है। अवधेश की गिरफ्तारी के बाद सिकंदर यादव गिरफ्तार होता है, जो कि कांड का मास्टरमाइंड था। तो ये बिहार पुलिस के लिए या NEET की जांच कर रही है, अगर सीबीआई को कल मामले की जांच जाती है तो जो सबसे बड़े Jharkhand से जुड़े दो मामले आ जाते हैं सामने की। पहला कि रांची में या Jharkhand में अवधेश यादव का सिंडिकेट कितना बड़ा था, अवधेश यादव के साथ जमीन कारोबार से जुड़े लोग भी क्या दाखिले के सिंडिकेट में शामिल थे, जो दाखिले के लिए कैंडिडेट लाते थे, पैसों की वसूली करते थे, और दूसरा कि आखिर भविष्य में वो कौन से डॉक्टर बनने वाले हैं जिन्होंने अवधेश यादव जैसे दलालों को पैसा देकर अपना दाखिला करवाया और अब उस दाखिले के सहारे वो डॉक्टर बनकर बाहर निकलेंगे, वो क्या इलाज करेंगे, ये देश की जनता देखेगी, आगे भविष्य में तय करेगी। बहरहाल खबरें चलती रहेंगी, बने रहिए News11 Bharat Digital के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।